आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक फोटो देख रहे हैं और मुझे लगता है कि आप सभी लोग इन्हें जानते भी होंगे, इनका नाम भी आप लोगों को मालूम होगा। ये हैं राजनाथ सिंह। और आप सभी जानते हैं कि बीजेपी यानी कि भारतीय जनता पार्टी के एक कद्दावर नेता हैं। और आप सभी जानते हैं कि अभी वर्तमान में रक्षा मंत्री भी है, इससे पहले आप देखेंगे गृह मंत्री भी रह चुके हैं, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी रह चुके हैं। तो आज हम लोग राजनाथ सिंह के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे। अगर आपकी दिलचस्पी भी राजनाथ सिंह के बारे में जानने की है तो मुझे लगता है कि आप लोगों के पास काफ़ी जानकारी पहुंच जाएगी। पहले स्क्रीन पर आप लोग कुछ और फोटो देख लीजिए। आप सभी जानते हैं पंकज सिंह को आप लोग जानते होंगे, उत्तर प्रदेश में आप देखते होंगे कि विधानसभा सदस्य हैं, विधायक हैं और अच्छे खासे विधायक हैं। और इनकी पत्नी है राजनाथ सिंह की और इनके बेटे पंकज सिंह आप जानते ही हो। तो अगर हम लोग इनके राजनाथ सिंह के नाम की बात करें तो आप सभी जानते हैं इनकी इनका नाम राजनाथ सिंह है। क्या है? राजनाथ सिंह है। और आप देखेंगे इनका जन्म होता है 10 जुलाई 1951 में। कब? 1951 में। और आप सभी जानते हैं कि यानी कि आज़ादी के बाद ही इनका जन्म होता है। 1947 में हमें आज़ादी मिल गई थी, हमारा देश आज़ाद हो चुका था। अगर हम लोग इनके जन्म स्थान की बात करें तो उत्तर प्रदेश के चंद्रौली जिले के भाभोरा गांव में इनका जन्म होता है। तो उत्तर प्रदेश से आते हैं और आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश राजनीति की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। और उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। यहाँ विधानसभा में आपको 403 सीटें में देखने को मिलेगी, लोकसभा में 80 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, विधान परिषद भी है जिसमें 100 सीटें देखने को मिलेंगी। और आप देखते होंगे कि जो भी राजनेता रहते हैं, जो भी राजनीतिक पार्टियां रहती हैं, उन सभी की निगाहें उत्तर प्रदेश पर रहती हैं। और अभी तक हमारे जो जितने भी प्रधानमंत्री हुए ना, उनमें से अधिकतर प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश से ही आते हैं। अभी वर्तमान प्रधानमंत्री को देख लीजिए, आपके नरेंद्र मोदी साहब को, ये भी तो आप देखते हैं कि उत्तर प्रदेश से जो बनारस संसदीय क्षेत्र है इनका, वहीं से चुनकर आते हैं। और इनके अगर हम लोग पिता की बात करें तो राम बदन सिंह इनके पिता का नाम और गुजराती देवी इनकी माता का नाम, किनकी? राजनाथ सिंह की। और पत्नी की बात करें तो सावित्री सिंह इनकी पत्नी का नाम। और बच्चे पंकज सिंह राजनीतिज्ञ हैं, आप सभी जानते हैं राजनेता हैं, और नीरज सिंह और इनकी बेटी का नाम है अनामिका सिंह। यानी कि राजनाथ सिंह साहब के दो बेटे हैं और एक बेटी है। अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें तो गोरखपुर विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश से इन्होंने अपनी शिक्षा पूरी की हुई है। और ये एमएससी में भौतिकी में गोरखपुर विश्वविद्यालय से एमएससी किए हुए हैं।
और उत्तर प्रदेश से, से और आप सभी जानते हैं एक बात को कि अब आप लोग बारहवीं करते हैं, उसके बाद आप लोग मैथ लिए होते हैं तो आप लोग बीएससी मैथ करते हैं, उसके बाद आपने देखा होगा कि आप लोग एमएससी करते हैं, तो आप लोग सभी जानते हैं इस बात को, मुझे नहीं लगता है कि बताने की कोई ज़रूरत है, पढ़े लिखे हैं आप। व्यवसाय की बात करें तो भारतीय राजनेता हैं, आप सभी जानते हैं, भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए हैं, बीजेपी से। बात ही आता, आती है इनकी राजनीतिक यात्रा की, राजनीतिक सफर की, तो 1974 में वे उत्तर प्रदेश की मिर्जापुर क्षेत्र से उन्हें भारतीय जनसंघ सचिव के रूप में नियुक्त किया जाता है। और आपको बता दूं कि जो बीजेपी आप लोग देखते हैं ना, ये भारतीय जनसंघ का ही एक तरह से आप कहिए कि इसके अगर पिता की बात करें तो भारतीय जनसंघ ही रहा है, उसी से निकली हुई पार्टी है एक तरह से। 1975 में उन्हें भारतीय जनसंख्या जनसंघ में जिलाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया और 1977 में वह मिर्जापुर निर्वाचन क्षेत्र से पहली बार सांसद चुने जाते हैं। और आप सभी जानते हैं कि 1975 से 77 के बीच हमारे देश में राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया था इंदिरा गांधी के द्वारा, और उसके बाद 1977 में आपने देखा है चुनाव हुआ, तो उस चुनाव में मिर्जापुर निर्वाचन क्षेत्र से राजनाथ सिंह सांसद बने थे। और आप सभी जानते हैं कि लोकसभा सदस्य जब बनते हैं आप लोग तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, और लोकसभा सदस्य का चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र भी 18 साल हो चुकी होगी तो आप लोग भी वोट डालने जाते होंगे, वोटर सूची में नाम भी जुड़ चुका होगा। उन्नीस सौ चौरासी में वह भाजपा युवा मोर्चा उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष बनते हैं और आप देखेंगे 1986 में वह भाजपा युवा मोर्चा के राष्ट्रीय महासचिव के रूप में नियुक्त किए जाते हैं। 1988 में वह भाजपा युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनते हैं और 1988 में वह उत्तर प्रदेश की विधान परिषद के सदस्य चुने जाते हैं। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ इक्यानवे में उन्होंने उत्तर प्रदेश के शिक्षा मंत्री के रूप में काम किया। फिर उन्नीस सौ चौरानवे में वह राज्यसभा चले जाते हैं। और आपको बता दूं कि राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए आपकी उम्र 30 साल होनी चाहिए और राज्यसभा सदस्य का चुनाव एमएलए के द्वारा होता है, विधायकों के द्वारा चुना जाता है। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ संतानवे में 25 मार्च उन्नीस सौ संतानवे को वह उत्तर प्रदेश भाजपा पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बनते हैं और 1999 में 22 नवंबर 1999 को वह अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व वाली सरकार में केंद्रीय भूतल परिवहन मंत्री बनाए जाते हैं। फिर सन 2000 में बात यह 28 अक्टूबर की, उन्होंने उत्तर प्रदेश राज्य के 19वें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली, ग्रहण की। तो आ, आपको बता दूं कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रह चुके। 2002 में वह भारतीय राष्ट्र भाजपा पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव बने थे। फिर आप देखेंगे 24 मई 2003 को केंद्रीय कृषि मंत्री के रूप में कार्य किया। उसके बाद उन्होंने खाद्य प्रसंस्करण के लिए भी काम किया। 2004 में उन्हें भारत का भाजपा का राष्ट्रीय महासचिव के रूप में नियुक्त किया जाता है। फिर आप देखेंगे कि 31 दिसंबर 2005 को वह भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनते हैं। 2009 में उत्तर प्रदेश के जिला गाजियाबाद क्षेत्र से सांसद चुने जाते हैं।
2014 में आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के जिला लखनऊ क्षेत्र से सांसद चुने जाते हैं और आप देखेंगे कि 26 मई 2014 को भारत सरकार के गृह मंत्री, केंद्रीय गृह मंत्री के रूप में इनकी नियुक्ति होती है, होम मिनिस्टर बनाए जाते हैं। फिर आप देखेंगे 30 मई 2019 को श्री राजनाथ सिंह, आप देखेंगे कि ये फिर से आपके लखनऊ से सांसद बनते हैं और भारत के केंद्रीय मंत्री के रूप में शपथ लेते हैं, रक्षा मंत्री बनाए जाते हैं और अभी वर्तमान में ये रक्षा मंत्री के पद पर हैं। अब देखिए, आप सभी जानते हैं जब कोई भी नेता होता है तो उससे आप देखते हैं कि विवादों का जुड़ना स्वाभाविक सी हो जाती है बात। तो क्योंकि आप सभी को मालूम होना चाहिए कि इनके चाहने वाले भी होंगे, ना चाहने वाले भी होंगे, इनके प्रशंसक भी होंगे, आलोचक भी होंगे, तो इनसे कुछ विवाद भी जुड़े रहे हैं। ये 2014 में एक विवाद है। 2014 में राजनाथ सिंह के बेटे पर अपने पद के कुछ राजनीतिक दुरुपयोग के लिए मोदी द्वारा फटकार लगाए जाने और कुछ चार्ज लगने की बात सामने आई थी। तब राजनाथ सिंह ने यह बयान दिया था कि मेरे और मेरे परिवार पर किसी तरह के चार्ज लगने की अफवाह उड़ाई जा रही है, यदि ऐसा है तो इसका सबूत लाओ और सही सिद्ध हुआ तो मैं राजनीति छोड़ दूंगा। और कांग्रेस नेता अजय माकन ने तब कहा था कि हम जान, जानना चाहते हैं कि राजनाथ सिंह के पुत्र पर किस तरह के चार्ज लगे हैं जिसके कारण राजनाथ सिंह राजनीति तक छोड़ने की बात कर रहे हैं। और इनके जो बेटे हैं, आपको बता दूं कि ये भी महारत हासिल किए हुए हैं। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव में एक तरफा आप देखिए जीत होती है इनकी, अपनी जो भी इनकी विधानसभा है उसमें अच्छी पकड़ है इनकी। 2014 के लोकसभा चुनाव के दौरान चुनावी सरगर्मी में एक पार्टी दूसरी पार्टी के ऊपर आरोप सिद्ध करने का प्रयास कर रही थी। उसी समय भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता राजनाथ सिंह विवादों में आए, जब चुनाव प्रचार के दौरान वह मुस्लिम वोट को अपने पक्ष में करने के लिए दिल्ली के जामा मस्जिद के मस्जिद के इमाम से मुलाकात की थी। और इससे पहले राजनाथ सिंह ने कांग्रेस पार्टी की सुप्रीमो सोनिया गांधी के मुस्लिम समुदाय से मुलाकात करने पर उन पर टिप्पणी की थी और आरोप लगाया था कि वो मुसलमानों के साथ वोट बैंक की राजनीति कर रही हैं। कांग्रेस पार्टी ने पलटवार करते हुए राजनाथ सिंह के जामा मस्जिद के इमाम के साथ हुई मुलाकात को सांप्रदायिक करार देते हुए उन पर निशाना साधा था। और आप सभी जानते हैं कि जब हमारे देश में चुनाव होता है तो किस तरह से बौछार होती है बयानों की। एक अक्टूबर 2018 का है, राजनाथ सिंह ने अपने भाषण में एक जगह मीटू शब्द का उपयोग किया था, जिसके लिए भी उनकी काफ़ी आलोचना की गई थी। मीटू अभियान वो अभियान था जो दुनिया भर में उन महिलाओं द्वारा चलाया जा रहा था जो जीवन में किसी भी मोड़ पर शारीरिक शोषण की शिकार हुई थी। हालांकि राजनाथ सिंह का संदर्भ काफ़ी अलग था, लेकिन वो विपक्ष जनता के निशाने पर आ गए थे। और गृह मंत्री ने महागठबंधन की तरफ बड़ी विपक्षी पार्टियों की तरफ व्यंग्य करते हुए कहा था कि सभी विपक्षी पार्टियां बीजेपी के खिलाफ एक होकर कांग्रेस में ना मिल जाए, बाद में उन्हें कांग्रेस से धोखा मिलने पर कांग्रेस के विरुद्ध ही मीटू अभियान चलाना पड़े। तो एक तरह से आप देखिए कि जब बयानबाजी होती है तो एक दूसरे के मुंह से कुछ ना कुछ निकलता रहता है।
तो अभी तक राजनाथ सिंह की जो यात्रा रही है, यही उनका सफ़र है। आगे क्या होता है, किस तरह से उनकी राजनीतिक विरासत चलती है, यात्रा चलती है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और उसके लिए सबसे अच्छी बात है कि कम से कम आप लोगों को एक न्यूज़पेपर फॉलो करते रहना चाहिए। और याद रखिए, इससे क्या रहता है कि आप लोग देश दुनिया के बारे में बेहतर जान पाते हैं, अपने राज्य के बारे में समझते रहते हैं। समझ रहे हैं आप लोग? और भी अगर किसी नेता के बारे में बात करनी हो तो आप लोग बताइएगा, उसके बारे में भी हम लोग बात करते रहेंगे। और एक आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है बायोग्राफी जीवनी के नाम से, इसी में जो भी व्यक्ति चर्चा में रहता है उन सब के बारे में हम लोग बात करते रहते हैं। जो भी हमारे देश के हों या दुनिया में कहीं का महत्वपूर्ण व्यक्ति रहता है, उस पर हम लोग हमेशा बात करते रहते हैं। ठीक है, तो आप लोग एंजॉय करते रहिए, हम तो मिलते ही रहेंगे।